असलाम वालेकुम शेख मेरा जुम्मा के रिलेटेड सवाल था हमारा पर कुछ लोग जुम्मा के लिए इमाम दूसरी जगा से बुलाके पढ़ते हैं और मतलब क्यूंकि हमारा पर आजू बाजू सुभानफी मसलक के मस्जिद है तो यह मुसल्सल तकरीबं 6 साल से चल रहा है तो यह ऐसा मतलब पढ़ना बुलाकर दूसरी जगा से इमाम यह ठीक रहेगा या नहीं कोई हरज की बात नहीं है अगर आपके यहां कोई ऐसा आलिम या कोई ऐसा इंसान अवेलेबल नहीं है जो जुमा का खुत्वा दे सके तो जाहिर है दूसरी जगे से बुलाकर करके पढ़ना दूसर्त है कोई हरज की बात नहीं है यहां पर मस्जिद नहीं है इसा कुछ रुकावर्ड भी नहीं है जी तो फिर उसमें क्यों नहीं पर्ते हैं अप लोग नमाँ की नमाज में इस्तिमाइयत जरूरी है इस्तिमाइयत का मतलब यह है कि एक बस्ती में या एक इलागे में किसी एक जगे पर सारे मुसलमान जुमा की नमाज परेंगे यहां तक कि एक ही अलाके में दो मस्जिद में जुमा करना ये दुरुस्त नहीं है दुरुस्त सिर्फ इस शकल में है कि एक मस्जिद इतनी बड़ी ना हो कि सारे लोग आ सकते हूं तब दूसरी मस्जिद में जुमा की नमास कायम करना दुरुस्त है अगर मस्जिद बड़ी है सारे लोग उस मस्जद में आ सकते हैं तो सारे लोगों को एक अठा जुमा की नमाज पढ़नी है दूसरी मस्जद में जुमा की नमाज कायम नहीं करनी है दूसरी मस्जद में कायम करने करना उसी वक्त जायज है जब एक मस्जिद तंग पर गई हो उसमें गुंजाइश ना हो अब आप कह रहे हैं कि वहाँ जुमा की नमाज होती है लेकिन लोग कह रहे हैं कि वो दूसरे मसलख के लोग हैं लहाजा उनके पीछे पढ़ना दुरूस नहीं है ये गलत बात है आप उनके अगर वो आपको वहाँ जुमा पढ़ने से मना नहीं करते हैं तो आप उनके पीछे जुमा की नमाज पढ़िए हाँ अगर वो मना करते हो या कोई परेशानी आ रही हो या मस्जिद तंग हो रही हो तब आईसी सूरत में दूसरी जुमा की नमाज कायम कीगे वरना दूसरी जुमा की नमाज सिर्फ इसलिए कायम करना कि वो दूसरे मसलक के लोग हैं ये दुरूस नहीं है